दोस्तों, मैं आपका दोस्त Amit, आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। pharmacy कैसी होनी चाहिए? वैसे तो आपको आ, बहुत जगह पे आपने देखी होगी कि ट्रेडिशनल जो pharmacy होती है, जो हॉस्पिटल की प्रीमाइसेस में होती है, वो तो नॉर्मल pharmacy प्लस मेडिसिन वहाँ पे रहते हैं। उसके बाद pharmacy के साथ आप एक लैब का भी बिजनेस कर सकते हैं, pharmacy प्लस लैब, साथ में pharmacy प्लस क्लिनिक, ये भी बिजनेस कर सकते हैं। तो ऐसे तो कई सारे मल्टीपल बिजनेसेस या pharmacy आप कर सकते हैं। जैसे कि मान लो pharmacy का एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी आपने लिया किसी भी कंपनी का, वो भी आप कर सकते हैं। जेनरिक्स की एक्सक्लूसिव pharmacy आप कर सकते हैं, होम्योपैथी की अलग कर सकते हैं, सर्जिकल की भी अलग कर सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड है कि आपको कौन सी pharmacy के साथ जाना है। लेकिन आज हम एक अलग बिजनेस के बारे में बात करेंगे जो pharmacy के साथ आप कर सकते हैं, वो है pharmacy प्लस supermarket. तो जैसे कि आपको पता होगा, अभी pharmacy सिर्फ pharmacy store नहीं रहा, क्योंकि यहाँ पे कई सारे डाइवर्सिफाइड कस्टमर आते हैं, कई अलग अलग नीड्स होती है। तो हर एक का मोटिव यही रहता है कि आपके यहाँ से जो कस्टमर आता है, मतलब आपके स्टोर पे जो कस्टमर आता है, उनकी हर नीड को आप कंप्लीट कर पाए। उसके लिए pharmacy प्लस supermarket ये काफी अच्छा कंसेप्ट है, नया कंसेप्ट है, फ्रेश है। इसके लिए आपको Investment डेफिनेटली लगेगी, लेकिन ये काफी इंटरेस्टिंग बिजनेस है। इसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। वैसे pharmacy प्लस supermarket शुरू करने के लिए डॉक्यूमेंटेशन कौन सी लगती है, कैसे आप शुरू कर सकते हैं, कौन सी इन्वेंट्री आपको रखनी है, then costing कितनी लगेगी, Profit margin कितना रहेगा, चैलेंजेस और अपॉर्चुनिटीज, इसके बारे में जानेंगे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी भी आप अगर pharmacy के बारे में और भी डिटेल में जानना चाहते हैं तो हमारी प्लेलिस्ट है Retail Pharmacy business management, वहां पे जाके आप डिटेल जान सकते हैं। अब pharmacy प्लस supermarket अगर आपको शुरू करना है तो ये कौन से एरिया में शुरू करना अच्छा रहेगा? तो ये रूरल एरिया के लिए बिजनेस नहीं है, ये अर्बन के लिए भी बिजनेस नहीं है, ये मेट्रो सिटीज के लिए मोस्टली बिजनेस है। क्योंकि इसकी जो रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, मतलब आप जो इन्वेंटरी रखेंगे तो कई सारी इन्वेंटरी रखेंगे। जैसे कि आप pharmacy में क्या रखते हैं, allopathic, ayurvedic, generic, surgical, F M C G and pet care. यहाँ पे और भी कई सारे नीड्स एडिशनल आपको रखने हैं, तो इसके लिए आपको Investment लगेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर काफी अच्छा करना पड़ेगा। तो इसके लिए एरिया की डिमांड भी होनी चाहिए। आपने पूरा सेटअप किया लेकिन कस्टमर की नीड नहीं है और आप और कहीं ज्यादा Investment कर चुके हैं, तो फिर आपके लिए बिजनेस अपॉर्चुनिटी सही नहीं है। लेकिन अगर आपके एरिया में रिक्वायरमेंट्स है, कस्टमर की परचेस कैपेसिटी है, डेफिनेटली आप इस बिजनेस के बारे में सोच सकते हैं। तो लोकेशन इसके लिए आइडियल है कि रेसिडेंशियल एरिया में अगर आपका शॉप है तो ये लोकेशन आइडियल है, क्योंकि रेसिडेंशियल एरिया के लोगों की नीड के अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे ग्रोसरीज जो होती है वो भी आप रखेंगे, साथ में मेडिसिन भी रखेंगे। इसके बाद अगर आपका स्टैंड अलोन pharmacy है, जैसे किसी भी हॉस्पिटल का सपोर्ट नहीं है, लेकिन एक ऐसे एरिया एरिया में है, मेन चौक में है, जहां पे फुटफॉल ज्यादा है लोगों का, तभी भी ये बिजनेस आइडिया काफी अच्छी हो सकती है आपके लिए।
अब बात करते हैं इसके डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। तो डॉक्यूमेंटेशन में आपको ड्रग लाइसेंस लगेगा डेफिनेटली, इसके साथ आपको फूड लाइसेंस लगेगा और फिर जी एस टी भी लगेगा। जी एस टी क्यों? क्योंकि ऑलरेडी इतना टर्नओवर आपका ऑटोमेटिकली होगा, जैसे twenty lakhs per annum per year आपका pharmacy में नहीं होगा मे बी, लेकिन pharmacy प्लस supermarket में डेफिनेटली आपका हो सकता है। ओके, इसके साथ shop act, Udyam Aadhaar, current account, ये तो रिक्वायरमेंट सही। तो अगर आपको ड्रग लाइसेंस के बारे में डिटेल में जाना है तो हमारा एक वीडियो है जहाँ पे ड्रग लाइसेंस कैसे निकाले इसके बारे में बताए, वो वीडियो देख सकते हैं। अब बात करते हैं इन्वेंट्री कौन कौन सी लगेगी। इन्वेंट्री मतलब क्या क्या आपको रखना पड़ेगा। बेसिकली आपको जैसे मैंने बताया allopathic, ayurvedic, generic, surgical, F M C G आप रख सकते हैं, लेकिन इसके साथ आप ड्राई फ्रूट्स भी रख सकते हैं। इसके साथ आप कंज्यूमर प्रोडक्ट रख सकते हैं, फिर जो बहुत ज्यादा जाएंगे, डिमांडेड है। जैसे आपने आपके एरिया में डीमार्ट होगा, आपके एरिया में बिग बाजार होगा, वहां पे देखिए कि कौन कौन से प्रोडक्ट है आप, और आप supermarket के बहुत सारे प्रोडक्ट उससे मैच होंगे। इवन बहुत सारे एरिया में डीमार्ट नहीं होता, लेकिन उसके like we mart, J mart ऐसा भी होता है, तो देख लीजिए। ओके, अब यहाँ पे क्या है कि कई सारे लोग इसमें आ, मतलब ड्राई फ्रूट्स रखते हैं, वेजिटेबल्स रखते हैं, आइसक्रीम रखेंगे, बीवरेजेस रखेंगे, साथ ही आ, जैसे बेकरी प्रोडक्ट्स भी रखेंगे, मिठाई भी रखेंगे। ओके, तो ये भी आप रख सकते हैं। supermarket मतलब इसके लिए कोई लिमिट नहीं है, आप कोई भी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स रख सकते हैं जिसकी डिमांड है आपके एरिया में। ओके, तो बेसिकली एफ एम सी जी में आप क्या रख सकते हैं? Care, pet care, detergent, body care, then hair care, skin care, then female care, male care, कई सारे रेंजेस है वो आप रख सकते हैं। अब इसके लिए आपको जो फर्नीचर लगेगा वो जो नया आया है metallic furniture, modern metallic furniture, वो आप रख सकते हैं। जैसे आपने कई सारे मार्ट्स में देखा होगा, सेपरेट आप आप कर सकते हैं। जैसे फूड एंड बीवरेजेस सेपरेट किया आपने, then vegetables आपने सेपरेट किया, वेजिटेबल्स में फ्रोजन वेजिटेबल्स आप रख सकते हैं, मेडिसिन को सेपरेट किया, न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट को सेपरेट किया, बेबी प्रोडक्ट्स को आपने सेपरेट किया, then over the counter products को आपने सेपरेट किया, सर्जिकल्स को सेपरेट किया, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक को सेपरेट किया। इस प्रकार आप सेपरेशन कर सकते हैं और ये काफी अट्रैक्टिव लगेगा। इसके लिए जो Investment लगेगी उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर को काफी ज्यादा Investment लगेगी, क्योंकि कई सारे कंपार्टमेंट बनाने होंगे, अट्रैक्टिव लुक करना होगा, डिजिटल फ्लेक्स वगैरह लगाने होंगे, बैनर्स लगाने होंगे, इनसाइड आपको एडवर्टाइजिंग करनी है एंड आउटसाइड भी उतनी एडवर्टाइजिंग करनी है। साथ ही मेडिसिन की कॉस्टिंग, सो सिर्फ यहाँ पे सिर्फ मेडिसिन नहीं रख रहे, साथ में आप supermarket के भी प्रोडक्ट रख रहे हैं, तो काफी ज्यादा Investment होगी। अब अगर टेंटेटिवली बात की जाए तो पच्चीस टू पैंतीस लाख तक आपकी Investment हो सकती है, इसमें और भी हो सकती है, depend on your area. Okay, अब बात करते हैं कि इसमें Profit margin कितना हो सकता है। तो Profit margin डिपेंड है, क्योंकि यहाँ पे तो नंबर ऑफ प्रोडक्ट आप रख रहे हैं, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे पच्चीस टू तीस परसेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप जेनरिक भी रख रहे हैं, सर्जिकल भी रख रहे हैं। साथ में जैसे कि यहाँ पे क्या होता है, एफ एम सी जी का प्रोडक्ट है। अब मान लो एफ एम सी जी का कोई ऐसा प्रोडक्ट है, जैसे कि मान लो red label, okay, red label आपने रखा, लेकिन रेड लेबल के साथ एक ऐसी चाय की पत्ती रखेंगे आप जो ब्रांड लोकल है लेकिन जिसमें आपको ज्यादा Profit margin है तो आप कस्टमर को ज्यादा डिस्काउंट देंगे, ठीक है। तो रेड लेवल पे आप फाइव परसेंट दे रहे हैं तो उसमें आप फिफ्टीन परसेंट भी दे सकते हैं, तो कस्टमर ज्यादा वहां पे एक्वायर हो जाएगा, वो ले सकता है, परचेस कर सकता है। तो इसमें आपको ज्यादा इसमें स्कोप है कि लोकल ब्रांड्स को आप प्रमोट कर सकते हैं और इसमें काफी अच्छा Profit margin आप कमा सकते हैं। इसमें लिमिट बिल्कुल भी नहीं है, जो भी कंज्यूमर ओरिएंटेड ब्रांड है आप रख सकते हैं। ओके, तो इसमें जो टॉप रनिंग कंपनीज है वो हिंदुस्तान यूनिलीवर है, प्रॉक्टर एंड गैम्बलर है, रेकिट एंड बेंकिसर है, ठीक है, then यूनिका यूनिचाम है, then Godrej company है, ओके, इमामी है। तो ये कंपनीज के प्रोडक्ट्स आप डेफिनेटली रख सकते हैं। अब बात करते हैं इस इस जो अगर आप pharmacy प्लस supermarket करेंगे तो इसकी एडवर्टाइजिंग कैसे करेंगे। एडवर्टाइजिंग बहुत जरूरी है। ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग करना है तो आपको वेबसाइट बनानी होगी, एप्लीकेशन बनाना होगा जहां पे कस्टमर खुद ऑर्डर भी कर सकता है, और डेफिनेटली आपको विजिटिंग कार्ड भी बनाना होगा, कैंपेन्स भी रन कर सकते हैं, बट डेफिनेटली आप ज्यादा प्रमोशन पे ध्यान दें, ठीक है। और जो प्लेटफॉर्म्स है जो आपके बिजनेस को प्रमोट करेंगे, जैसे जस्ट डायल है, वहां पे आप रजिस्टर करें, क्योंकि लोगों को पता होना चाहिए कि आपका जो शॉप है उसमें हर चीज मिलती है। आपकी आपकी शॉप के कई सारे फोटोज वीडियोस भी वहां पे अपलोड करें। ओके, सोशल मीडिया मार्केटिंग भी आप कर सकते हैं डेफिनेटली। तो इस प्रकार आप अपना शॉप ग्रो कर सकते हैं। इसमें चैलेंजेस कौन कौन सी आएगी? चैलेंजेस है इन्वेंट्री की, कई सारी इन्वेंट्री रोज रेगुलरली लगेगी तो उसमें थोड़ा दिक्कतें आएगा। और साथ में आप डायरेक्ट परचेस कहां से करेंगे, कंपनी से तो परचेस नहीं कर सकते क्योंकि आप रिटेल हैं, ठीक है, लेकिन होलसेलर डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर से ही करें तब आपको Profit margin अच्छा मिल सकता है। ओके, और अगर बात करें फ्यूचर एक्सपांशन की, अपॉर्चुनिटीज की, तो आप pharmacy प्लस supermarket की फ्रेंचाइजी भी डेवलप कर सकते हैं खुद की, और वो भी प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये काफी अच्छा business model है। अगर आपने अच्छी तरीके से इसको जाना समझा तो क्लियरली आप यहाँ पे बहुत अच्छा बिजनेस कर सकते हैं। हमारे एरिया में भी करवे नगर पुणे में ग्रीन लाइन pharmacy है जो pharmacy प्लस supermarket है, वो मैंने देखा काफी अच्छा ग्रो है और मतलब वहां पे फ्लो भी अच्छा है कस्टमर का। तो आपके एरिया में भी होगा, आप देख सकते हैं, थोड़ा विजिट कीजिए कैसे कस्टमर वहां पे आ रहे हैं, साथ में उसकी एडवर्टाइजिंग कैसे कर रहे हैं, इंटरनल इंफ्रास्ट्रक्चर किस प्रकार बनाए, ये चीजें बहुत मायने रखती है। ओके, तो ऐसे ही अगर आप pharmacy खुद की शुरू करना चाहते हैं, ग्रो करना चाहते हैं, इसके बारे में पूरे डिटेल में जानना चाहते हैं, राइट फ्रॉम ड्रग लाइसेंस कैसे निकाला जा सकता है, then medicine कौन से रखेंगे और कैसे अरेंज करेंगे, एक्सपायरी मैनेजमेंट, प्रिस्क्रिप्शन कैसे रीड करेंगे, सॉफ्टवेयर कौन सा रखना है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा nine day workshop on retail pharmacy business management. Description में मैंने इसके डिटेल दिए। अब नई बैच बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी, ट्वेंटी नाइन ऑफ मार्च में शुरू होगी। अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया आप कर सकते हैं, या फिर इस नंबर को कॉल करें अगर आपको कोई query है तो, या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने डिटेल दी, आप डायरेक्टली एनरोल कर सकते हैं। तो ये वीडियो, ये कंसेप्ट कैसा लगा ये मुझे बताइए। वीडियो अच्छा लगता है, कंटेंट अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया डेफिनेटली सब्सक्राइब करें, क्योंकि Retail Pharmacy के बारे में हम कई सारे बिजनेस इंफॉर्मेशन हम इस चैनल पे देते हैं, बिजनेस इंसाइट्स देते हैं, तो आप डेफिनेटली यहाँ पे आपके बिजनेस को ग्रो करने के लिए मददगार रहेंगे।
तो इस वीडियो को शेयर भी करना ना भूलें। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी हेल्दी बी हैप्पी।